Navratri के पहले दिन kalash sthapana का विशेष महत्व है। इस दिन कलश स्थापित करके हम देवी मां दुर्गा को आमंत्रित करते हैं और उनके आशीर्वाद से अपने जीवन को धन्य बनाते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bhakti Veda में। आइए इस वीडियो में जानते हैं navratri के पहले दिन kalash sthapana क्यों की जाती है और इसके क्या नियम हैं। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि navratri का पर्व शुरू होते ही सबसे पहले kalash sthapana और उसका पूजन करने का विधान है। हिंदू धर्म में navratri के पहले दिन kalash sthapana का बहुत महत्व होता है। कलश देवी मां दुर्गा का प्रतीक माना जाता है। कलश में जल, अक्षत, रोली, मौली आदि भरकर उसे स्थापित करने से देवी मां दुर्गा का आवाहन किया जाता है। हिंदू धर्म के लोग ये परंपरा कई वर्षों से मनाते चले आ रहे हैं। ऐसी मान्यता है कि कलश मां दुर्गा की शक्ति का प्रतीक है। यह सकारात्मक ऊर्जा का भी प्रतीक है जो घर में शांति और समृद्धि लाता है। पंचांग के अनुसार इस साल आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि 3 अक्टूबर को 12:18 बजे शुरू होगी। यह तिथि 4 अक्टूबर को तड़के सुबह 02:58 तक मान्य रहेगी। ऐसे में उद्यातिथि के आधार पर इस साल शारदीय नवरात्रि का प्रारंभ 3 अक्टूबर दिन गुरुवार से होगा। kalash sthapana शुभ मुहूर्त। शारदीय नवरात्रि का पहले दिन kalash sthapana करने के लिए दो शुभ मुहूर्त बन रहे हैं। kalash sthapana के लिए पहला शुभ मुहूर्त सुबह 6:15 से 7:22 तक है और घट स्थापना के लिए आपको 1 घंटा 6 मिनट का समय मिलेगा। इसके अलावा दोपहर में भी kalash sthapana का मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त में है। यह सबसे अच्छा समय माना जाता है। दिन में आप 11:46 से दोपहर 12:33 के बीच कभी भी kalash sthapana कर सकते हैं। दोपहर में आपको 47 मिनट का शुभ समय मिलेगा। kalash sthapana के नियम। navratri के पहले दिन kalash sthapana के समय शुद्ध रहें। kalash sthapana के दौरान मन में कोई भी नकारात्मक भाव नहीं होनी चाहिए। पूरे navratri के दौरान कलश की विधि विधान से पूजा करें। navratri के दिन नवमी तिथि पर पूजा कर कलश विसर्जन करें। वास्तु के अनुसार navratri के पहले दिन सही दिशा में kalash sthapana करने से लोगों के घर से वास्तुदोष दूर होता है। कलश पवित्रता का प्रतीक है। यह हमें शुद्धता और पवित्रता बनाए रखने की प्रेरणा देता है। kalash sthapana मंगलकारी होती है। यह घर में सुख समृद्धि और खुशहाली लाती है। वहीं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार navratri के पहले दिन kalash sthapana के लिए शुभ मुहूर्त का चुनाव करना होता है। कलश को घर के पूजा स्थल पर या किसी साफ सुथरे स्थान पर स्थापित करना सबसे उचित माना जाता है। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, हमारे चैनल Bhakti Veda को सब्सक्राइब और कमेंट में जय मां दुर्गा लिखना ना भूलें। जय मां दुर्गा।